नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news में। दर्शकों, सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि मध्य प्रदेश के चुनाव के पहले पहले जो तीन चेहरे सामने आ रहे हैं, उस चेहरे में से कौन सा चेहरा ऐसा है जो मुख्यमंत्री के दावेदारी पेश करेगा। पहला चेहरा निकल के आ रहा है shivraj singh chouhan बीजेपी से, दूसरा चेहरा निकल कर आ रहा है ज्योतिरादित्य सिंधिया बीजेपी से, और तीसरा सबसे बड़ा चेहरा है कमलनाथ का चेहरा। जी हाँ, और आपको बता दें कि यहाँ पर अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी भी मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव में प्रवेश कर चुकी है। यानी कि आपको बता दें कि यहाँ पर तमाम रैलियां की जा रही हैं और अरविंद केजरीवाल ये दावा ठोक रहे हैं कि मध्य प्रदेश की राजनीति में इस बार उनका सीएम बनेगा। हालांकि सीएम फेस यहाँ पर घोषित नहीं किया है, लेकिन बड़ा सवाल निकल कर ये आता है कि जब तीनों पार्टियां एक दूसरे से लड़ेंगी तो जीत किसकी होगी। पहला सवाल ये निकलता है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया वही नेता हैं जिसने कांग्रेस पार्टी से बगावत की और बगावत करने के बाद जो है बीजेपी की सरकार बना दी। बाईस विधायकों के साथ जाते हैं और सरकार को यहाँ पर कांग्रेस की गिरा देते हैं। लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो बीजेपी पार्टी ने ज्योतिरादित्य सिंधिया को मुख्यमंत्री नहीं बनाया, वहीं shivraj singh chouhan को फिर से मुख्यमंत्री बना दिया गया। shivraj singh chouhan जहां भी जो है रैलियां करने जा रहे हैं, भागवत कथाओं में पहुंच रहे हैं, वहां सिर्फ एक ही जिक्र कर रहे हैं, हमारे प्यारे जो है भतीजे और भांजे, यानी कि वो मामा उनको प्यार से कहते हैं, तो कहते हैं अपने मामा जी को भूल मत जाना। इंस्टाग्राम पर लगातार लाइव कर रहे हैं, एक एक घंटे का सेशन कर रहे हैं। यानी कि आप समझ सकते हैं कि shivraj singh chouhan कतई नहीं चाहते हैं कि ज्योतिरादित्य सिंधिया को सीएम कुर्सी मिले। लेकिन सवाल कई हैं। एक तरफ कमलनाथ ने बड़ा बयान दे दिया, कमलनाथ ने साफ तौर पर कह दिया कि सिंधिया कोई तोप थोड़ी ना है, हम अकेले लड़ लेंगे। यानी कि यहाँ पर देखा जाए तो कमलनाथ ने सिंधिया के लिए कांग्रेस पार्टी के दरवाजे बंद कर दिए। लेकिन सवाल ये खड़ा होता है दर्शकों कि ज्योतिरादित्य सिंधिया, जिनका एक बड़ा सपना है कि सीएम बनने का, लेकिन लगातार देखा गया कि कांग्रेस पार्टी ने बहुत दूर रखा, बीजेपी पार्टी ने उड्डयन मंत्री बना दिया गया, तो इस सपने को पूरा कैसे करेंगे? आपको यहाँ पर बता दें कि यहाँ पर नोक झोंक होती नजर आती है सुप्रिया श्रीनेत की और ज्योतिरादित्य सिंधिया की। सुप्रिया श्रीनेत क्या बोलती हैं, उनके पूर्वजों पर चर्चा कर देती हैं, तो वहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया साफ तौर पर कह देते हैं कि पहले आप इतिहास पढ़िए। तो अगर देखा जाए तो आरोप और प्रत्यारोप का जो दौर है वो लगातार चल रहा है, लेकिन दर्शकों सीएम कैसे बनेंगे सिंधिया, ये बड़ा सवाल है। अगर shivraj singh chouhan को पीछे रखा जाता है, तो अगर सिंधिया को सीएम बनाया जाता है तो shivraj singh chouhan का क्या होगा? क्या shivraj singh chouhan बुरा मान जाएंगे? दूसरी बात निकल कर ये आती कि अरविंद केजरीवाल ने जो एंट्री की है यहाँ पर मध्य प्रदेश में, तो क्या यहाँ पर कांग्रेस की सेंधमारी होगी? क्यों? क्योंकि अरविंद केजरीवाल की पार्टी तो ऐसी पार्टी है कि जिस राज्य में प्रवेश करती है यहाँ पर बीजेपी की बी पार्टी बनकर उभरती है और कांग्रेस के साथ सेंधमारी करती है। तो मध्य प्रदेश के इस विधानसभा चुनाव में क्या कुछ होगा, कौन सीएम बनेगा, ये वक्त तय करेगा। लेकिन एक सवाल जाते जाते आपसे लेने का प्रयास करेंगे कि अगर अरविंद केजरीवाल मध्य प्रदेश का चुनाव लड़ते हैं तो क्या यहाँ पर फिर कांग्रेस का खात्मा होगा? आज के इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देखते रहिए SPN9news।